सो, मेरा नाम है अभिषेक और स्वागत करता हूं एक बार फिर आपके प्यारे चैनल JR tutorials में। सो आई होप आप लोग की पढ़ाई एकदम बढ़िया चल रही होगी। तो जैसा कि आपको बताया कि अब मैंने 11th बायोलॉजी के बहुत सारे चैप्टर्स आप लोगों को पढ़ाए, ठीक है। सो आज मैं आपके लिए लेकर आ गया हूं एक और ब्रांड न्यू चैप्टर जो हम लोग आज इस लेक्चर में स्टडी करने वाले हैं और अगले आने वाले दो तीन लेक्चर्स में और स्टडी करेंगे, ठीक है। इतनी बातें क्लियर है। तो कौन सा चैप्टर चैप्टर हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं? हम लोग चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं आपका मोस्ट डिमांडिंग चैप्टर जिसका नाम है cockroach. cockroach के बारे में हम लोग बहुत सारी चीजें आज हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। इतनी बातें क्लियर है। चैप्टर का पूरा नाम क्या है? That is study of animal type, ठीक है। एनिमल टाइप की स्टडी कर रहे हैं। कौन सा एनिमल की स्टडी करेंगे आज हम लोग? cockroach के बारे में। तो cockroach का बेसिक फीचर जानेंगे, वो कहां से बिलोंग करता है, कहां से आया, कहां से वो सारी चीजें, उसकी बॉडी का स्ट्रक्चर की बात करेंगे। साथ ही साथ उसके बारे में हम लोग उसके सिस्टम्स की बात करने वाले आज, ठीक है। जैसे उसके अंदर डाइजेस्टिव सिस्टम कैसा होता है, रेस्पिरेटरी सिस्टम कैसा होता है, एक्सक्रीटरी सिस्टम कैसा होता है, सर्कुलेटरी सिस्टम कैसा होता है, ये सारी चीजें आज हम लोग डिस्कस करेंगे। आज तो क्या आगे अगले आने वाले लेक्चर्स में डिस्कस करेंगे ये सारी चीजें, क्योंकि इस पूरे के पूरे लेसन में इतना ही है, ठीक है। इतना ही हम लोग को पढ़ना है इस पूरे लेसन में कि cockroach का टाइप क्या है, ठीक है, कितने टाइप के कॉकरोचेस होते हैं, फिर कहां कहां मिलते हैं, उनका बॉडी का स्ट्रक्चर कैसा होता है, फिर उनके बॉडी के स्ट्रक्चर के अंदर कौन कौन से सिस्टम कैसे कैसे चल रहे हैं, उनके बॉडी के पार्ट्स, वो सारी चीजें आज हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। इतना ही हम लोग को इस चैप्टर में डिस्कस करना है। क्लियर है? समझ में आ रही है बात? सो लेक्चर स्टार्ट करने से पहले आपको एक छोटा सा अनाउंसमेंट देना चाहता हूं कि हमारा जो jrtutorials का एप्लीकेशन है वो जरूर से डाउनलोड कर लेना प्ले स्टोर के ऊपर जाकर, क्योंकि ये एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट एप्लीकेशन है और बहुत सारी इसके ऊपर आपको क्विजेस देखने मिल रहे हैं, बहुत सारी टेस्ट सीरीज इसके ऊपर देखने के लिए मिल रही है आप लोग को, तो जरूर इसके ऊपर डाउनलोड कर लेना। और आने वाले टाइम पे बहुत सारे कोर्सेज भी हम लोग इसके ऊपर लॉन्च करने वाले, एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट है, जाके फटाक से इस एप्लीकेशन को डाउनलोड जरूर से कर लेना। क्लियर है? और अगर आपको कोई भी डाउट होता है मेरे सेशन के थ्रू, ठीक है, मैं जो भी पढ़ा रहा हूं उसमें कोई डाउट होता है, या फिर अगर आप मुझे थोड़ा सा अप्रिशिएट भी करना चाहते हैं कि सर आपके पढ़ाई, आपका जो पढ़ाने का तरीका है वो देख के अच्छा लगता है, तो आप डायरेक्टली आके मेरे इंस्टाग्राम पे मुझे मैसेज कर सकते हैं, मेरे साथ कनेक्ट हो सकते हैं, ठीक है। आपको कोई भी डाउट है, कभी भी डाउट है, वो सारी चीजें आप वहीं पे क्लियर करवा लो और उसके बाद अपनी स्टडी में थोड़ा सा फोकस हो जाओ। सही बात है। सो ये मेरा इंस्टाग्राम का आईडी है, आप यहाँ पे आके मुझे मैसेज कर सकते हैं, मुझे फॉलो कर सकते हैं। क्लियर है? तो आओ स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर, ठीक है। आज हम लोग सबसे पहले पढ़ेंगे cockroach के बारे में। सबसे पहले कि आज पूरे इस लेसन में हम लोग cockroach के बारे में पढ़ना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग कुछ बेसिक फीचर जानेंगे कॉकरोचेस के बारे में, ठीक है। हम लोग ने देखा है कि हमारे घर में आजू बाजू इधर उधर cockroach घूमता रहता है, सही है। तो सबसे पहले हम लोग जानेंगे इसके बेसिक फीचर के बारे में, ठीक है। बेसिक फीचर मतलब क्या, ये कहां से बिलोंग करता है, मतलब कौन से किंगडम से बिलोंग करता है, कौन से हम लोग बोल सकते हैं फाइलम से बिलोंग करता है, कौन से क्लास से बिलोंग करता है, वो सारी चीजें हम लोग डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहली बात, इसका हम लोग किंगडम जान लेते हैं, ठीक है। किंगडम जान लेते हैं, कौन सा किंगडम से बिलोंग करता है, सब लोग ने पढ़ा हुआ है, ठीक है। सब लोग ने किंगडम के बारे में पढ़ा होगा ना, किंगडम एनिमेलिया आप लोग ने पढ़ा होगा, सही है। तो एक किंगडम होता है जिसको हम लोग बोलते हैं एनिमेलिया, वहां से बिलोंग करता है, तो किंगडम एनिमेलिया, क्लियर है, ठीक है। किंगडम एनिमेलिया।
किंगडम एनिमेलिया से बिलोंग करता है। उसके बाद अगर मैं फाइलम की बात करूं, आप सब लोग को पता है कि किंगडम एनिमेलिया में टोटल 11 फाइलम होते हैं, सही है। किंगडम एनिमेलिया में टोटल कितने फाइलम है? 11 फाइलम है, starting from that is Porifera, फिर नाइडीरिया, ऐसे बड़े सारे फाइलम्स होते हैं। तो ये कौन से फाइलम से बिलोंग करता है? हम ये बिलोंग करता है that is arthropoda से, याद है Arthropoda. Arthropoda is the biggest phylum. हमारे अर्थ पे जितने भी किंगडम एनिमेलिया में जितने भी फाइलम्स है ना, टोटल 11 फाइलम, उसमें से सबसे बड़ी फाइलम कौन सी है? किंगडम that is arthropoda, ठीक है। अराउंड वन थर्ड जो एनिमल्स है वो कहां पे बिलोंग करते हैं? इस आर्थ्रोपोडा से बिलोंग करते हैं। फिर इस आर्थ्रोपोडा के अंदर कुछ क्लासेस होती है, ठीक है, बहुत सारी क्लासेस होती है। तो आपका cockroach कौन से क्लास से बिलोंग करता है? वो बिलोंग करता है, सबसे पहले क्लासेस लिख लेते हैं, ठीक है, कौन से क्लास से बिलोंग करता है। तो ये सबसे बड़ी क्लास से बिलोंग करता है। सबसे बड़ी क्लास कौन सी है? That is insecta, ठीक है। सबसे बड़ी क्लास कौन सी है? That is insecta. तो ये इंसेक्टा से बिलोंग करता है। इंसेक्टा का बेसिक फीचर क्या है? इंसेक्टा में जितने भी ऑर्गेनिजम्स है, ठीक है, जितने भी ऑर्गेनिज्म की मैं बात कर रहा हूं, उनके पास छह पैर होते हैं, सही है, उनके पास छह पैर होते हैं, छह पॉट्स होते हैं। तो ये किससे बिलोंग कर रहा है? इंसेक्टा से बिलोंग कर रहा है। फिर अगर मैं बात करूं इसके जीनस और स्पीशीज की, ठीक है, तो एक पर्टिकुलर टाइप का हम लोग cockroach के बारे में पढ़ेंगे जो हमारे इंडिया में पाया जाता है, that is Periplus, sorry Periplaneta, क्या मैं बोल रहा हूं, पेरीप्लानेटा अमेरिकाना, पेरीप्लानेटा अमेरिकाना, ठीक है। अमेरिकाना क्यों भैया? क्योंकि ये जनरली कहां से आया हुआ था? अमेरिका से आया हुआ था, ठीक है। जो हमारे इंडिया में पहले cockroach नहीं एग्जिस्ट करते थे, लेकिन ये कहां से आया हुआ है? अमेरिका में। आप लोगों को याद है जब हम लोग को जब हम लोग को आजादी मिली थी तो उस टाइम पे हमारे इंडिया की कंडीशन इतनी ज्यादा नहीं थी एग्रीकल्चर फील्ड में, ठीक है। हमारा जो एग्रीकल्चर का प्रोडक्शन था वो इतना ज्यादा नहीं था, तो हम लोग क्या करते थे, बाहर से जो फूड है वो चावल चावल गेहूं ये सारी चीजें इंपोर्ट करवाते थे बाहर से। तो उसी में आया था that is ये cockroach जिसका नाम है that is Periplaneta Americana. तो इसका जो पेरीप्लानेटा वर्ड हो गया, it is a genus, ठीक है, ये वाला जो वर्ड है it is a genus, ये आपका जीनस हो गया, और अमेरिकाना is a species. समझ में आ गई, इतनी बातें क्लियर है। तो ये कौन से किंगडम से बिलोंग करता है? सॉरी एनिमेलिया किंगडम से बिलोंग करता है। फिर अगर मैं फाइलम की बात करूं तो कौन से फाइलम है? Arthropoda. Arthropoda is the one of the biggest phylum, around 66.6% जितने भी एनिमल्स हैं वो सारे के सारे कहां से बिलोंग कर रहे हैं? आपके आर्थ्रोपोडा से बिलोंग कर रहे हैं। फिर नेक्स्ट अगर मैं बात करूं कौन से क्लास से बिलोंग करता है, देखो जो फाइलम आर्थ्रोपोडा है उसके अंदर तीन फाइलम आते हैं, ठीक है, सॉरी तीन क्लासेस आते हैं। तो उसमें से जो सबसे बड़ी क्लास है that is around 90% of all the organism in Arthropoda which belongs to class Insecta. कौन से क्लास से बिलोंग करता है ये? इंसेक्टा से बिलोंग करता है। कैसे पता चलेगा ये इंसेक्टा से बिलोंग करता है? भैया इसके पास छह पैर होते हैं। कितने पैर होते हैं? छह। तो जितने भी ऑर्गेनिजम्स आर्थ्रोपोडा के अंदर जिनके पास छह पैर होते हैं वो किससे बिलोंग करते हैं, जनरली इंसेक्टा से बिलोंग करते हैं। ये कॉमन सा कैटेगरी हम लोग को देखने के लिए, ठीक है। फिर नेक्स्ट अगर बात करूं इसके जीनस और स्पीशीज की, तो जीनस कौन सा है, that is Periplaneta, और अमेरिकाना is the species जिसके बारे में हम लोग आज डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। कुछ और बेसिक फीचर्स के बारे में बात करें तो जनरली इसका जो कलर है वो कौन से कौन से कलर का होता है, that is black and brown. हम लोग को जो घर में देखने मिलता है, ठीक है, वो या तो ब्लैक कलर का होता है, हल्का शेडी सा ब्लैक, या फिर थोड़ा ब्राउन कलर का होता है। लेकिन अगर आप ट्रॉपिकल रीजन में जाओगे, ठीक है, ट्रॉपिकल रीजन जहां पे बहुत ज्यादा बर्फ गिरती है, ऐसे रीजन पे जाओगे तो आपको अलग अलग टाइप के अलग अलग कलरफुल cockroach देखने मिलेंगे। जैसे रेड कलर के cockroach भी देखने मिलेंगे, ठीक है, ग्रीन कलर के भी cockroach देखने मिलेंगे और येलो कलर के भी cockroach देखने मिलेंगे। आप बोलोगे सर ऐसा थोड़ी होता है, यार होता है। अगर आप ट्रॉपिकल रीजन में जाओगे ना तो आपको अलग अलग कलरफुल cockroach देखने के लिए मिलते हैं, ठीक है। कौन कौन से, रेड, ग्रीन और येलो टाइप के। फिर they are omnivorous. Omnivorous जैसे हम भी ओमनीवोरस होते हैं ना, मतलब ओमनीवोरस का मतलब क्या है कि जैसे कोई ऑर्गेनिज्म है, ठीक है, वो पेड़ों को भी खा सकता है, जैसे उसको अगर पेड़ मिल रहे हैं, जैसे फ्रूट्स मिल रहे हैं, वेजिटेबल्स मिल रहे हैं, तो उनको भी कंज्यूम कर लेगा, साथ ही साथ लिविंग थिंग्स को भी कंज्यूम कर सकता है। समझ में आ रही बात? तो ऐसे ऑर्गेनिजम्स हम लोग क्या बोलते हैं, ओमनीवोरस। हम भी ओमनीवोरस है, ठीक है, हम वेजिटेबल्स भी खाते हैं, साथ ही साथ नॉन वेज चीजें भी खाते हैं, सही है। तो वी आर आल्सो ओमनीवोरस, और ये भी क्या होता है, ओमनीवोरस है। फिर फिर इट इज अ नेक्टोरल, ठीक है। नेक्टोरल मतलब क्या कि जनरली ये रात में ट्रेवल करता है। रात में, जैसे अभी दिन में तो आप लोगों को cockroach दिखता नहीं है, लेकिन अगर आप शेडी एरिया पे देखो जहां पे एकदम अंधेरा होता है, ऐसी जगह पे आपको क्या मिलेगा, cockroach मिलेगा, सही है। जैसे रात, रात में जब आप लाइटें वाइटें बंद कर देते हो तब ये बाहर निकलते हैं अपने खाना वाने की खोज में, ठीक है, तब ये मीटिंग वीटिंग करते हैं, फिर जैसे आप लाइट ऑन करोगे तो ऐसा भागने लगते हैं इधर उधर से, ठीक है। So they are generally nocturnal, okay, nocturnal. उसके बाद क्या है, they are cursorial, ठीक है। कर्सोरियल मतलब क्या, देखो ये बहुत ही तेज भागते हैं, ठीक है, इनकी जो स्पीड होती है ना भागने की वो बहुत ही ज्यादा होती है, तो इस इस चीज को हम लोग क्या बोलते हैं, that is cursorial. These are the something some properties of cockroaches, ठीक है। ये कुछ बेसिक प्रॉपर्टीज है cockroach की। कौन कौन से, पहले मैंने आप लोग कलर की बात बता दी कि कलर भैया जो हमारे इंडिया में मिलता है वो कौन सा है, जो normally black and brown colour का है। फिर अगर आप ट्रॉपिकल एरिया में जाओगे, ठीक है, ट्रॉपिकल एरिया में जाओगे तो वहां पे कुछ रेड कलर के कॉकरोचेस मिलेंगे, कुछ ग्रीन कलर के मिलेंगे और कुछ येलो कलर के भी आप लोगों को देखने के लिए मिल सकते हैं, सही बात है। फिर मैंने आप लोगों को बोला they are omnivorous. Omnivorous मतलब क्या कि ये प्लांट को भी खा लेंगे और इंसेक्ट्स को भी, मतलब एनिमल्स को भी खा सकते हैं। उसके बाद अगर इसकी बात करूं so they are generally that is nocturnal, ठीक है। नॉक्टर्नल मतलब क्या कि ये जनरली रात में ट्रैवल करना पसंद करते हैं। उसके बाद दे ये भागते बहुत तेज है, ठीक है, इनको जनरली आप मार नहीं सकते, जितना आप मारोगे ना फिर भी ये उठ के भागने लगता है। ऐसा क्यों होता है मैं आप लोगों को समझाऊंगा जब इसका स्ट्रक्चर बनाऊंगा ना। तो इनके पास एक बहुत ही बड़ा कवच होता है, शील्ड होता है इनके पास, जो कि काइटिन से बना हुआ होता है, सिखाऊंगा मैं आप लोग को। तो आ जाओ देखते हैं इसका स्ट्रक्चर के बारे में थोड़ी सी चीजें हम लोग डिस्कस करते हैं, सही है। तो आ जाओ देखते हैं इसका स्ट्रक्चर, देखो कैसा होता है। सबसे पहले, ठीक है, सबसे पहले इसका जो माउथ होता है वो ऐसा ट्रायंगुलर सा होता है, इसका जो माउथ है वो थोड़ा सा ट्रायंगुलर सा होता है। हम लोग को cockroach दिखता कैसे, हम लोग cockroach कुछ ऐसा दिखता है कि ऊपर ऐसी बड़ी सी बॉडी होती है, ठीक है, यहां से ऐसी बड़ी सी बॉडी होती है और यहां से इसके ऐसे दो बड़े से पंख लगे होते हैं, हम लोग को ऐसा दिखता है ना कुछ cockroach, ठीक है। फिर यहां से इसके यहाँ पे एक एंटीना, दो एंटीना, सही है। तो हम लोग क्या लगता होगा कि इसका जो माउथ है वो इस जगह पे सिचुएटेड होगा, सही है। इसका जो माउथ है वो वहां सिचुएटेड होगा और इसका एनस यहां सिचुएटेड होगा, सही है। फिर इसके बाद इसके नीचे पैर होंगे, लेकिन इसका स्ट्रक्चर थोड़ा सा अलग होता है। आ जाओ डिस्कस करते हैं। देखो सबसे पहली बात, अगर मैं इसके माउथ की बात करूं, हेड वाले रीजन की बात करूं, तो ये ट्रायंगुलर होता है, ठीक है। इसका जो हेड होता है वो कैसा होता है, ट्रायंगुलर हेड। क्लियर है, ये सब दिया हुआ है आपके बुक में, तो आपको याद करना जरूरी है, सही है। तो इसका मुंह ऐसा ट्रायंगुलर होता है, यहाँ पे इसकी आंखें होती है, ठीक है, और यहाँ पे इसका नीचे माउथ होता है। ये मैंने थोड़ा ज्यादा फनी सा बना दिया, बट कोई नहीं, ऐसा ही स्ट्रक्चर होता है। यहाँ पे इसका माउथ होता है, ठीक है, और यहाँ पे ऊपर क्या होती है, इसकी आईज होती है। इसके आईज को हम लोग कहते हैं कंपाउंड आईज। इनके आंखों को हम लोग क्या बोलते हैं, that is compound eyes. Clear है, ठीक है, इतना समझ में आ गया, इतना समझ में आ गया। साथ ही साथ इनका जो हेड वाला पोर्शन होता है, ठीक है, इनका जो हेड वाला पोर्शन होता है वो इनकी बॉडी से थोड़ा सा झुका हुआ रहता है, मतलब इनकी बॉडी थोड़ी सी ऊपर रहेगी और इनका जो हेड वाला पोर्शन रहेगा ना वो थोड़ा सा आगे आगे की तरफ झुका रहता है। इसीलिए इन स्ट्रक्चर को हम लोग that is हाइपोगैनाथस कहते हैं। क्या कहते हैं इसको हम लोग, हाइपोगैनाथस। किंगडम एनिमेलिया में पढ़ा हम लोग ने ए गेनाथस या फिर गेनाथोस्टोमेटा। गेनाथस का मतलब क्या होता है, आपकी जॉस, ठीक है। गेनाथस का मतलब क्या होता है, जॉ। जॉ मतलब क्या, जनरली हम लोग माउथ को ही जॉ से डिटरमाइन करते हैं। तो इनका जो जॉ वाला एरिया होता है, मतलब जो माउथ वाला एरिया होता है, वो थोड़ा सा क्या होता है, आगे की तरफ झुका हुआ होता है, ठीक है, इसीलिए इसको हम लोग क्या बोलते हैं, that is हाइपोगेनाथस। क्लियर है, इतना समझ में आ गया। उसके बाद यहाँ पे इनकी छोटी सी नेक होती है, यहाँ पे साइड में इनकी छोटी सी नेक होती है एंड ये बहुत ही ज्यादा फ्लेक्सिबल होती है। इनकी जो नेक होती है ना ये बहुत ही ज्यादा फ्लेक्सिबल होती है, इसलिए तो अपने इनका जो सर होता है, इनका जो हेड होता है, उसको ये लोग इजीली एक जगह से दूसरी जगह मूव कर पाते हैं ये लोग, सही है। So it is a flexible neck, लिख दे, it is a flexible neck. Clear है, यहां तक समझ में आ गया, ठीक है, यहां तक चीज समझ में आ गई। ये आपका हेड था, हेड वाला पोर्शन, हेड कैसा है, ट्रायंगुलर हेड है, और उस हेड में क्या लगी हुई है, कंपाउंड आईज लगी हुई है, सही है। उसके बाद आपका जो हेड है, ठीक है, आपका तो नहीं, cockroach का जो हेड है वो थोड़ा सा क्या हुआ है, टिल्टेड है ग्राउंड की तरफ, मतलब थोड़ा सा नीचे साइड है, इसलिए हम इसको क्या बोलते हैं, that is हाइपोगैनाथस, ठीक है, हाइपोगैनाथा भी कह सकते हो या फिर हाइपोगैनाथस भी कह सकते हो। उसके बाद यहाँ पे इनकी एक नेक लगी हुई है जो कि क्या है, थोड़ी सी फ्लेक्सिबल है, जिसकी वजह से आपका जो cockroach है वो एक जगह से दूसरी जगह जो इसकी जो मुंडी है वो घुमा सकता है इजीली, ठीक है, इजीली फ्लक्चुएट कर सकता है। उसके बाद यहाँ पे एक बड़ा सा रीजन लगा है, ठीक है, यहाँ पे एक ऐसा बड़ा सा रीजन लगा हुआ है जिसको हम लोग कहते हैं थोरैक्स, ठीक है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, थोरैक्स। इसको थोड़ा सा थ्री डी बनाने का बनाने का ट्राई करते हैं, अच्छा लगेगा। देखो कुछ ऐसा सा स्ट्रक्चर रहता है, कुछ ऐसा सा, एक सेकेंड, ध्यान दो, ठीक है, कुछ ऐसा स्ट्रक्चर ये है, दिस इज द थोरैक्स, और ये किससे कनेक्टेड है, ये आपके इस हेड वाले रीजन से कनेक्टेड है, ठीक है। ये किससे कनेक्टेड है, आपके इस हेड वाले रीजन से कनेक्टेड है, दैट इज आपका थोरैक्स, थोरैक्स वाला रीजन। सही है, इतना समझ में आ गया, इतना समझ में आ गया। ये आपका क्या है, हेड वाला रीजन, यहाँ पे एक बड़ा सा पोर्शन है जिसको हम लोग क्या कह रहे हैं, थोरैक्स। और इस थोरैक्स के लास्ट में, ठीक है, इस थोरैक्स के लास्ट में यहाँ पे एब्डोमिनल वाला साइड प्रेजेंट होगा, ठीक है। यहां से क्या प्रेजेंट होगा, एब्डोमिनल वाला साइड प्रेजेंट होगा। क्लियर है? So this is the thorax and this is the abdomen. Clear है, यहां तक समझ में आ गया, ठीक है, यहां तक आप लोग को समझ में आ गया होगा। इसके बाद और भी थोड़ी चीजें, अब देखो ये जो आपका थोरैक्स वाला रीजन है ये तीन पार्ट में डिवाइड होता है, ठीक है। ये जो थोरैक्स वाला रीजन है ये तीन पार्ट में डिवाइड होता है। सबसे पहला देखो, ऐसे मैं बनाता हूं अलग अलग कलर से, दिस इज द, ये जो येलो कलर है ये आपका एक थोरैक्स है, ठीक है, तीन पार्ट में डिवाइडेड मैं बोल रहा हूं। तो आपका जो आगे वाला येलो वाला रीजन है it is a one type of thorax. उसके बाद, इसके बाद यहां पे देखो ये जो मैंने ऑरेंज कलर से बनाया, ठीक है, ये जो ऑरेंज कलर से बनाया ये आपका बीच वाला अलग एक थोरैक्स है, और ये जो बचा वाला पोर्शन है it is a one thorax, सही है। तो ये जो आपका थोरैक्स वाला पार्ट है, ठीक है, थोरैक्स वाला पार्ट है cockroach में, ये तीन पार्ट में डिवाइडेड होता है। कितने पार्ट में डिवाइडेड है ये? तीन पार्ट में डिवाइडेड है। जो सबसे आगे वाला पार्ट है, ध्यान से सुनेंगे, जो सबसे आगे वाला पार्ट है उसे हम लोग बोलते हैं दैट इज प्री थोरैक्स, ठीक है। जो सबसे आगे वाला पार्ट है उसे हम लोग क्या बोलेंगे, दैट इज प्रोथोरैक्स, सॉरी इसको हम लोग क्या बोलेंगे, प्रोथोरैक्स, सही है। तो यहां पे लिख दे दैट इज प्रोथोरैक्स। क्लियर है, यहां तक समझ में आ गया, ठीक है। What is mean by prothorax समझ में आ गया, ओके। चलो प्रो, प्रोथोरैक्स आप लोगों को समझ में आ गया। कहां है, सबसे आगे वाला। देखो थोरैक्स के तीन पार्ट है, थोरैक्स कितने पार्ट में डिवाइड हुआ है, तीन पार्ट में डिवाइड हुआ है। तो जो सबसे आगे वाला थोरैक्स है, जो सबसे आगे वाला थोरैक्स है उसे हम लोग क्या कह रहे हैं, दैट इज प्रोथोरैक्स, सही है। उसके बाद आपका ये जो सेंट्रल बीच वाला जो थोरैक्स है, ठीक है, इसे हम लोग क्या कहते हैं, इसे हम लोग कह रहे हैं that is mesothorax, what we call this as structure as a mesothorax. तो इसको मैं मिटा दूं, ये वाला स्ट्रक्चर को मिटा दूं। आई होप आप लोग नोट डाउन कर रहे हैं इस सारी चीजों को, ठीक है, सिर्फ देखने से कोई मतलब नहीं है। आप लोग क्या करो, इन सारी चीजों को टेक्स्ट नोटबुक उठाओ और सारी चीजों एक बार डायग्राम को थोड़ा बनाना सीखो, क्योंकि कभी-कभी एग्जाम में ये भी आपसे पूछ दिया जाएगा, तो क्या करोगे, बनाना पड़ेगा ना, ठीक है। तो इसको भी एक बार क्या करते, क्या करते चलो, एक बार बनाते चलो, ठीक है, प्रैक्टिस हो जाएगी आप लोग की। सो, मैंने क्या बोला, जो सबसे आपका जो थोरैक्स वाला पार्ट है, ये पूरा थोरैक्स वाला पार्ट है, ये तीन पार्ट में डिवाइडेड है। कितने पार्ट में डिवाइडेड है, तीन पार्ट में डिवाइडेड है। तो जो सबसे आगे वाला पार्ट है उसे मैंने क्या बोला, प्रोथोरैक्स, ठीक है। उसके बाद जो सेंट्रल वाला पार्ट है इसे मैं कहता हूं मीजोथोरैक्स, मीजोथोरैक्स, क्लियर है, ठीक है। जो सबसे आगे वाला पार्ट है दैट इज अ मीजोथोरैक्स, और जो सबसे लास्ट वाला पार्ट है ये जिसको मैंने शेड नहीं किया है, इट इज अ मेटाथोरैक्स।
क्लियर है, समझ में आ गया। सो, आपका जो थोरैक्स है वो एक्सटर्नली सेगमेंटेड होता है। अगर मैं बात करूं cockroaches की, तो cockroaches में जो बाहर वाला जो पार्ट है, ठीक है, जो एक्सटर्नली पार्ट है, इसका जो थोरैक्स वाला रीजन, ये क्या होता है, जनरली सेगमेंटेड होता है, ठीक है, ये क्या होता है, सेगमेंटेड। अब इनके अंदर सिर्फ एक्सटर्नल सेगमेंटेशन देखने मिलती है, इंटरनल सेगमेंटेशन नहीं देखने मिलती, सही है, ट्रू सेगमेंटेशन नहीं है ये, सही है। इसको ट्रू सेगमेंटेशन को हम लोग क्या बोलते हैं, that is metameric segmentation, ये हम लोग ने पढ़ा ना किंगडम एनिमेलिया में। सो इनके अंदर हमको मेटामेरिक सेगमेंटेशन देखने के लिए नहीं मिलेगी, सही है, इनके अंदर हम लोग को मेटामेरिक सेगमेंटेशन देखने के लिए नहीं मिलेगी, सिर्फ और सिर्फ क्या है, that is non true हम लोग बोल सकते हैं, या फिर सूडो सेगमेंटेशन हम लोग बोल सकते हैं इस चीज को, सही है। सो थोरैक्स को मैंने बता दिया, इसका तीन पार्ट्स बता दिया। अब आपका जो एब्डोमिनल वाला रीजन है, ठीक है, आपका जो एब्डोमिनल वाला रीजन है, ये टोटल दस पार्ट में डिवाइडेड है। कितने पार्ट में डिवाइड है ये, दस पार्ट में। इस डायग्राम को थोड़ा सा हम लोग बाजू में ले चलते हैं, ठीक है। तो आपका ये जो एब्डोमिनल वाला पार्ट है ना, ये कितने पार्ट्स में डिवाइडेड है, ये इसके कितने सेगमेंट्स बने हुए, तो इसके टोटल टेन सेगमेंट्स बने हुए। कितने सेगमेंट्स हैं, दस सेगमेंट है, सही है। यहां बना ले, एक सेगमेंट, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, सात ही हुए भाई। अब इसको थोड़ा और बड़ा बनाना पड़ेगा, चलो इधर आठ और ये नौ, ठीक है। अब गिन लो, that is one two three four five six seven eight nine ten, सही है। तो टोटल कितने सेगमेंटेड हैं, दस सेगमेंट्स है, ठीक है। इसे हम लोग कहते हैं that is ten segmentation, ten segmented abdomen, ठीक है, टेन सेगमेंटेड एब्डोमेन। इतनी बातें क्लियर है, इतनी बातें क्लियर है, या आप लोगों को समझ में आ गया होगा I guess, ठीक है। सो यहां पे हम लोग का एक छोटा सा डायग्राम कंप्लीट होता है। क्या है सब वापस देख लो एक बार, ठीक है। वापस मैं आप लोग को थोड़ा सा बता देता हूं कि आपके जो अपना ये है cockroach है, उसके सबसे पहले जो माउथ वाला रीजन है, that is it is a triangular head, ठीक है। ये कैसा हेड है, it is a triangular head. Triangular head के बाद, ठीक है, ट्रायंगुलर हेड के बाद यहां पे एक छोटी सी नेक प्रेजेंट होती है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, that is flexible नेक, ठीक है। इसे हम लोग क्या बोल रहे हैं, फ्लेक्सिबल नेक बोल रहे हैं। उसके बाद इस फ्लेक्सिबल नेक के बाद एक बड़ा सा स्ट्रक्चर होता है, इसे हम लोग क्या कहते हैं, that is thorax. अब यह जो थोरैक्स है ये टोटल तीन पार्ट में डिवाइडेड है। कितने पार्ट में डिवाइडेड है ये, तीन पार्ट में डिवाइडेड है। जो सबसे पहला वाला पार्ट है, ठीक है, जो सबसे पहला वाला पार्ट है ये वाला part, that is a prothorax. उसके बाद जो बीच वाला पार्ट है that is meso. देखो नाम में ही इसका मतलब छुपा हुआ है, प्रो, प्रो का मतलब जो सबसे पहले आता है, सही है, जो सबसे पहले आता है, जैसे प्रिमिटिव, ठीक है, प्रो वाली जो चीजें होती है वो क्या होती है, सबसे पहले आती है, सही है। सो प्रोथोरैक्स, प्रोथोरैक्स मतलब क्या, जो सबसे पहला थोरैक्स प्रेजेंट होगा, सबसे आगे साइड प्रेजेंट होगा, that is nothing but prothorax. उसके बाद जो सेंट्रल में प्रेजेंट है that is mesothorax. Meso का मतलब ये होता है सेंटर में, ठीक है। और लास्ट आपका that is metathorax. Clear है, समझ में आ गया, इतना समझ में आ गया। उसके बाद आपका जो एब्डोमिनल वाला रीजन है, ठीक है, एब्डोमिनल वाला रीजन है वो टोटल दस सेगमेंट्स में डिवाइड होता है, ठीक है। कितने सेगमेंट्स में डिवाइड हो रहा है, दस सेगमेंट्स में डिवाइड हो रहा है, क्लियर है। और अच्छी बात यह है कि आपको इस सेगमेंट्स को पढ़ना, इस अलग अलग सेगमेंट्स के नाम जानने की जरूरत नहीं है, ठीक है। आपको सिर्फ इतना ही पढ़ना है, that is ten segmented abdomen, ठीक है, टेन सेगमेंटेड एब्डोमेन। क्लियर है, यहां तक क्लियर है। तो इसका एक बार स्क्रीनशॉट ले लो सब लोग, ठीक है, अच्छे से बना देना।
अच्छे से बना देना, ठीक है, अपने नोटबुक में। I hope इसको आप लोग अच्छे से बना दोगे। अब यहाँ पे सवाल क्या आता है, देखो सवाल ये आता है कि ऐसा कौन सा स्ट्रक्चर है जो इसको इतनी स्ट्रेंथ देता है। देखो आप cockroach को मारते रह जाओ मारते रह जाओ, लेकिन वो मरेगा ही नहीं, ठीक है, उसको मारने के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ती है, सही है। तो ऐसा क्या होता है, ऐसा क्या इसको गॉड गिफ्ट मिला हुआ है, नेचर से ऐसा क्या गिफ्ट मिला हुआ है, वो थोड़ा सा हम लोग देखते हैं। तो इसका ये जो थोरैक्स वाला रीजन है ना, ठीक है, इसका जो थोरैक्स वाला रीजन है, इसके ऊपर एक शील्ड लगी होती है। जैसे आ, कोई जाता है ना वॉर में लड़ने के लिए तो अपने ऊपर ऐसे लोहे का कवच पहन लेता है, वैसे ही इसने भी एक कवच पहना हुआ है, लोहे का तो नहीं है वो, वो है काइटिन का, ठीक है, किसका बना हुआ है वो, काइटिन का बना हुआ है। तो आओ देखते हैं, ठीक है, कुछ चीजें यहाँ पे लिखी हुई मैंने। इस कवच को, ठीक है, इस स्ट्रक्चर को हम लोग क्या कहते हैं, ध्यान सुनो, यहाँ पे लिखा हुआ है मैंने, that is scleritis, ठीक है, इस स्ट्रक्चर को हम लोग क्या कहते हैं, स्क्लेराइटिस। इसका फंक्शन क्या है, इस स्ट्रक्चर का फंक्शन है that is to protect, to protect, सही है, प्रोटेक्ट करने का काम करता है, सही है। तो आ जाओ इसका डायग्राम बना के थोड़ा सा समझते हैं, उसके बाद हम लोग ये सारी चीजों को डिस्कस करेंगे। इसको मैं साइड में कर दूं, यहीं पे बाजू में हम लोग डायग्राम बना लेते हैं। चलो इसको पकड़ो और थोड़ा सा साइड कर दे, ओके चलो, इतना समझा, इतना इतना क्लियर है आप लोग को, ठीक है। चलो आ जाओ, यहां पे हम लोग डायग्राम देते हैं। डायग्राम में क्या करेंगे हम लोग, एक कोई भी थोरैक्स का पार्ट निकालेंगे, ठीक है। फॉर एग्जांपल मैंने प्रोथोरैक्स लिया, for example it is a prothorax, prothorax को मैंने बाहर निकाल लिया, सही है। अब देखते हैं इसके अंदर कौन कौन से साइड में कौन कौन सी चीजें प्रेजेंट होती है। इसके ऊपर कुछ काइटिन्स की कवरिंग लगी होगी, सही है, कुछ काइटिन्स की क्या लगी होगी, कवरिंग लगी होगी। इस कवरिंग को हम लोग क्या कहते हैं, ठीक है, इस कवरिंग को हम लोग कह रहे हैं अभी that is scleritis, ठीक है। तो यहां पे बड़े सारे टाइप के स्क्लेराइटिस लगे होंगे, आगे भी लगे होंगे, नीचे भी लगे होंगे, तो इनके अलग अलग नाम है, ठीक है। जिस पोजीशन पे लगे होंगे उस पोजीशन के हिसाब से इनके डिफरेंट डिफरेंट नेम कंसिस्ट करते हैं। कौन कौन से नाम है जरा देख लो, देख लो, देखो अगर ये जो ये सबसे ऊपर वाला side it is a dorsal side, ठीक है, ये वाला साइड कौन सा है, that is a dorsal side, ठीक है। ये वाला जो साइड है it is a ventral side, ये कौन सा साइड है, वेंट्रल साइड है। और ये जो बाजू बाजू के साइड है that is lateral, तो ये आपका लेटरल है और ये भी क्या है, क्लियर है, समझ में आ गया। सो आपका डॉर्सल साइड, आपका वेंट्रल साइड, आपका लेटरल साइड, ये आप लोगों को पता ही होगा ना, बचपन से आप लोग पढ़ रहे होगे, सही है। सो आगे वाला कौन सा साइड होता है, that is dorsal, ठीक है, और पीछे वाला कौन सा रीजन होता है, that is ventral. जहां पे हम लोग, मैं इसको कैसे याद करता था पता है, जहां पे धूप पड़ रही है, फॉर एग्जांपल एक क्रिएचर ऐसे चल रहा है, जैसे डॉग ऐसे चल रहा है, ऐसे चल रहा है, तो उसकी धूप कहां पड़ रही है, उसके पीछे वाले बैक वाले पोर्शन पे पड़ रही है, सही है। उसका बैक वाला पोर्शन क्या हो गया, डॉर्सल हो गया, ठीक है, उसका बैक वाला पोर्शन क्या हो गया, डॉर्सल। सो डी से डॉर्सल, डी से धूप, तो जहां धूप पड़ रही है वो डॉर्सल हो गया, ठीक है।
पीछे कौन सा साइड है जहां धूप नहीं पड़ रही है, वो क्या हो गया वेंट्रल, अपोजिट उसका क्या होता है वेंट्रल, ऐसे याद रख लो, सही है। सो एक डॉर्सल रीजन हो गया, एक वेंट्रल रीजन हो गया, सही है। तो ये cockroach का ऊपर वाला रीजन है। अगर मैं ऊपर वाले रीजन की बात करूं तो यहां पे भी एक काइटिन का लेयर प्रेजेंट होगा, सही है। एक ऐसे काइटिन की क्या प्रेजेंट होगी, लेयर प्रेजेंट होगी। इस काइटिन के लेयर को अभी मैं सबकी सबकी बात कर रहे थे तो हमने क्या बोला था, that is क्लेराइटिस कहते हैं, सही है। सबके हम लोग क्या बोलते हैं, क्लेराइटिस कहते हैं। लेकिन अगर मैं डॉर्सल वाले की बात कर रहा हूं, ठीक है, अगर मैं डॉर्सल वाले की बात कर रहा हूं तो उसको हम लोग कहते हैं that is टैंगम। क्या कहते हैं उसे हम लोग, टैंगम इन the singular. अगर सिंगुलर की बात करें तो उसे हम लोग टैंगम कहते हैं। वही अगर मैं प्लूरल की बात करूं तो उसे हम लोग टैंगाइटी कहते हैं। क्या कहते हैं उसे हम लोग, टैंगाइटी। देखो मैंने ऑलरेडी ये सब यहां पे लिखा हुआ है इसीलिए, ठीक है, इसीलिए मैंने आप लोगों को ऑलरेडी यहां पे लिख के दे दिया है ताकि ज्यादा कंफ्यूजन ना रहे आपके दिमाग में, सही है। क्या बोला मैंने, जो स्क्लेराइटिस है ये तीन पार्ट में डिवाइडेड है, सही है। यहाँ पे तीन पार्ट्स है, एक आपका टैंगम, टैंगम को हम लोग प्लूरल में क्या कहते हैं, that is टैंगाइटिस, ठीक है। और टैंगाइटिस कहां प्रेजेंट होंगी, that is ventral side में। अच्छा, इसको मैंने वेंट्रल साइड बनाना था, सॉरी सॉरी सॉरी, ये वाला वेंट्रल साइड में बनाना चाहिए था, चलो कोई बात नहीं। फॉर एग्जाम्पल ये नीचे वाला वेंट्रल है, ये वेंट्रल मिटा दो, ये डॉर्सल मिटा दो, चलो इसको उल्टा कर दो, it is a dorsal and it is the ventral. चलो cockroach को हम लोग उल्टा कर दिए, cockroach था उसको हम लोग उल्टा करके अब पढ़ रहे हैं। तो क्या बोला मैंने, जो वेंट्रल साइड प्रेजेंट होगा, जो भी वेंट्रल साइड प्रेजेंट होगा that is, उसका अलग नाम है, उसका उसको हम लोग क्या कहेंगे, that is टैंगम, ठीक है। ये कहां प्रेजेंट होगा, वेंट्रल साइड, और इसको हम लोग प्लूरल में क्या कहेंगे, that is टैंगाइटिस। और वहीं अगर हम लोग डॉर्सल साइड की बात करें, ठीक है, तो डॉर्सल में क्या प्रेजेंट होता है, that is sternum, ठीक है। अगर मैं डॉर्सल की बात करूं यानी ऊपर वाले की बात करूं तो यहां पे जो ये प्रेजेंट होता है आपका काइटिन से बना हुआ लेयर प्रेजेंट होता है, यहां पे लिख देता हूं मैं, यहां बना देता हूं मैं। फॉर एग्जांपल ये आपका नीचे प्रेजेंट है, आप नीचे मैं दिखा नहीं पा रहा हूं, मैं जादूगर तो नहीं हूं ना, तो इसके नीचे ही प्रेजेंट होगा, सही है। थ्री डी स्ट्रक्चर है, थोड़ा सा इमेजिन कर लो आप लोग। तो ये थ्री डी स्ट्रक्चर है, इसके नीचे जो प्रेजेंट होगा, ठीक है, यहाँ पे जो प्रेजेंट होगा फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे, सही है, ये क्या होगा, इसको हम लोग क्या कहेंगे, that is sternum, what we call this structure as a sternum. तो स्टर्नम सिंगुलर में और बड़े सारे रहेंगे तो हम लोग इसे क्या कहेंगे, that is sternite. कहां प्रेजेंट होता है ये, डॉर्सल साइड, ठीक है, कहां प्रेजेंट होगा ये, डॉर्सल साइड। क्लियर है, इतना समझ में आ गया, सही है। तो आपके वेंट्रल साइड का समझ में आ गया, डॉर्सल साइड का समझ में आ गया, कौन से नाम है। उसके बाद अगर मैं लेटरल साइड की बात करूं तो लेटरल साइड को हम लोग क्या कहते हैं, that is pleura, ठीक है। लेटरल साइड को हम लोग क्या बोलते हैं, प्लूरा। तो फॉर एन एग्जाम्पल आपके यहां पे भी कुछ प्रेजेंट होंगे और इस साइड भी कुछ प्रेजेंट होंगे, सही है, समझ में आ रही बात। हर जगह से शील्डेड है ये, हर जगह से प्रोटेक्टेड है ये, सही बात है। तो अगर मैं वेंट्रल साइड की बात करूं तो वेंट्रल साइड को हम लोग ने क्या बोला, that is टैंगम, सही है। और अगर मैं डॉर्सल साइड की बात कर रहा हूं तो उससे मैं क्या कहूंगा, that is sternum. वहीं अगर मैं लेटरल साइड की बात करूंगा तो उसे क्या कहेंगे, that is that is pleura. अब देखो ये चारों ना एक दूसरे से कनेक्टेड होते हैं एक फ्लेक्सिबल सी मेम्ब्रेन से, सही है। अगर देखो अगर मैं इसे काइटिन से ही कनेक्ट कर देता तो ये लोग एकदम पैक हो जाते ना, सही है, एकदम ऐसे रॉड से पैक हो जाते तो ये लोग हिल नहीं पाते। तो नेचर ने क्या बोला कि चल भाई तू थोड़ा सा मूवमेंट भी कर लेना। अगर फॉर एग्जांपल यहां से एकदम लोहा आया है, लोहा ऐसे फॉर एग्जांपल टर्न हुआ ऐसे, सही है, तो मैं अपना ये हाथ ऐसे मूव कर पाऊंगा क्या, नहीं ना। फॉर एग्जांपल एक लोहे की कोई भी कवच है वो ऐसे गई है मेरे यहां से ऐसे ऐसे रखा है मैंने, तो क्या मैं अपना हाथ ऐसे मोड़ पाऊंगा क्या? नहीं मोड़ पाऊंगा ना। तो जहां पे जॉइंट्स है, ठीक है, जहां पे जॉइंट्स है उनको फ्लेक्सिबिलिटी देने के लिए वहां पे एक फाइबर की मेम्ब्रेन लगाई गई है। क्या लगाई गई है? एक फाइब्रस मेम्ब्रेन लगाई गई है। उस फाइब्रस मेम्ब्रेन को हम लोग क्या बोलते हैं? That is आर्थ्रिडोनियल मेम्ब्रेन। सही बात है। देखो मैं इसको कौन से ऑरेंज कलर से बनाता हूं। सो ये कनेक्टेड है आपके आर्थ्रिडोनियल मेम्ब्रेन से, ये भी आपके आर्थ्रिडोनियल मेम्ब्रेन से कनेक्ट होगा, सही है। ऐसे यहां पे भी एक कनेक्शन होगा और यहां पे भी चीजें कनेक्टेड होगी। इसको हम लोग क्या बोलते हैं? That is arthridonial membrane, ठीक है, सही है। It is a arthrodial arthrodial membrane. Clear है, समझ में आ गया? आर्थ्रोडियल मेम्ब्रेन समझ में आ गया, ठीक है। I hope आप लोगों को ये वाली चीज क्लियर होगी। समझा? एक, एक ये वाला समझ में आ गया, क्लियर है। So this is the covering, ये आपकी कवरिंग प्रेजेंट होती है एक cockroach के किसके ऊपर? थोरैक्स के ऊपर। तो मैंने कोई भी एक थोरैक्स लिया और उसके ऊपर कवरिंग समझा दी मैंने, ठीक है। तो ऊपर वाले साइड को हम लोग टैंगम कहते हैं, नीचे वाले साइड को अपना स्टर्नम और साइड साइड को प्लूरा, ठीक है। साइड साइड को हम लोग क्या बोलते हैं? That is pleura, lateral sides को, ठीक है। अब ये आपके चारों जो साइड्स है, ये जो चारों साइड्स है ये कनेक्टेड है, ये क्या है? कनेक्टेड है with the sum of the membrane, जिस मेम्ब्रेन को हम लोग क्या बोलते हैं? That is arthrodial membrane. Clear है, यहां तक समझ में आ गया, ठीक है। यहां तक I hope आप लोगों को चीजें समझ में आ रही होंगी, ठीक है। तो चलो यहां पे देख लो, मतलब यहां पे भी एक चीजें प्रेजेंट होगी, यहां पे भी आपका कोई मेम्ब्रेन प्रेजेंट, आपका काइटिन का प्रेजेंट होगा मेम्ब्रेन, यहां पे प्रेजेंट होगा और यहां पे प्रेजेंट होगा, सही है, क्लियर है। सो अब देखो, अगर मैं बात करूं, अगर मैं बात करूं इस प्रोथोरैक्स की, ठीक है, अगर मैं बात करूं प्रोथोरैक्स की, तो जब आप ऐसा स्ट्रक्चर देखते हो तो आप लोग सोचते रहोगे कि यार प्रोथोरैक्स में यहां पे ऊपर ये बड़ा सा स्ट्रक्चर क्या है, ये बड़ा सा स्ट्रक्चर क्या है, ठीक है, ये बड़ा सा स्ट्रक्चर क्या है। तो एक्चुअल में होता क्या है, देखो ध्यान दो, एक्चुअल में ये जो काइटिन की लेयर है जो आपके प्रोथोरैक्स के ऊपर पड़ी रहती है, ये थोड़ी सी आगे बड़ी हो जाती है, ठीक है। फॉर एग्जांपल इसको मैं ब्लू कलर में अगर बनाऊं तो ये जो काइटिन की लेयर है ना, ये थोड़ी सी ऐसे बड़ी हो जाती है और किसको कवर कर लेती है, आपके इस नेक वाले पोर्शन को कवर कर लेती है। ये वाले रीजन को क्या कर लेगी वो, ऐसे कवर कर लेगी, सही है। ये वहीं पे प्रेजेंट है, आपके डॉर्सल साइड पे ही प्रेजेंट है प्रोथोरैक्स के, ठीक है, प्रोथोरैक्स के डॉर्सल साइड पे प्रेजेंट है, बट ये क्या करती है, आपके आगे साइड तक क्या कर लेती है, चीजों को कवर कर लेती है, ये वाला पोर्शन, ठीक है। इसको हम लोग क्या कहते हैं, इस इलोंगेटेड साइड को हम लोग क्या कहते हैं, इस स्ट्रक्चर को हम लोग कहते हैं that is pronotum. What we call this structure as a, कहां लिखे इसे हम, चलो यहां लिख देते हैं प्रोनोटम, चल क्यों नहीं रहा, प्रोनोटम, क्लियर है, ठीक है। So this is the pronotum, और यहां पे कौन सा है, ये वाला प्रोनोटम, क्लियर है, समझ में आ गया। सो, ये वाला जो पोर्शन है, ये जो आपका प्रोथोरैक्स वाला पोर्शन है, यहां से आप इसके ऊपर जो काइटिन की मेम्ब्रेन है वो थोड़ी सी आगे तक बढ़ जाती है, इस नेक को भी कवर कर लेती है। इस स्ट्रक्चर को हम लोग क्या कहते हैं, that is pronotum, clear है। सो यहां पे आपकी काइटिनस मेम्ब्रेन है, यहां पे काइटिनस मेम्ब्रेन है, यहां पे नीचे साइड, जिसकी वजह से आपका जो cockroach है वो बहुत ही ज्यादा सिक्योर रहता है, बहुत ही ज्यादा हाई सिक्योरिटी के अंदर रहता है, जिसके वजह से अगर आप उसको कितना ही मारो, उसको चप्पल से मारो, झाड़ू से मारो, मरता ही नहीं है। क्यों नहीं मरता भैया? क्योंकि उसके पास इतनी तगड़ी मेम्ब्रेन है, वो फटाक से उठ के भागने लगता है वहां से। सही है, इतना क्लियर हो गया, इतना क्लियर हो गया आप लोग को, ठीक है। आ जाओ नेक्स्ट, यहाँ पे देखो, यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है that is prothorax is a tegmentum, ठीक है। प्रोथोरैक्स का जो अगर हम लोग टैगनम की बात करें so it is a little protruding, ठीक है। प्रोट्रूडिंग मतलब ये थोड़ी सी बाहर निकली हुई रहती है। क्या बोल रहा हूं मैं यहाँ पे, क्या लिखा मैंने, जो प्रोथोरैक्स का टैगनम है, टैगनम मैंने आप लोगों को बताया जो ऊपर वाली मेम्ब्रेन होगी डोर्सल साइड पे, सो जो प्रोथोरैक्स का टैगनम है वो थोड़ा सा प्रोट्रूडिंग होता है। प्रोट्रूडिंग मतलब क्या कि थोड़ा सा बाहर निकला हुआ रहता है। क्या रहता है? थोड़ा सा बाहर निकला हुआ रहता है। इसी जगह को हम लोग क्या बोलते हैं, that is pronotum, जो मैंने आप लोगों को ऑलरेडी यहां पे दिखा दिया। सही है, यहां का जो ये रहेगा थोड़ा सा बाहर निकला हुआ रहता है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, that is pronotum. Clear है, यहां से समझ में आ गया, यहां तक समझ में आ गया, सही है। अब और चीज मुझे आपको लोगों को दिखानी है, देखो, अच्छा ये मैं मिटा दूं क्या, ये दोनों नाम मिटा दूं। I hope आप लोग ने इसका स्क्रीनशॉट ले लिया होगा, ठीक है, स्क्रीनशॉट ले लो अगर नहीं लिया है तो फटाफट क्या करेंगे, इसका सारे के सारे बच्चे स्क्रीनशॉट ले लेंगे, ठीक है, समझ में आ गया, ओके चलो ये समझ में आ गया ना, ये इसकी नेक है यहाँ पे, ठीक है, ये इसकी यहाँ पे नेक है, this is the neck, it is a flexible neck, सही है, क्लियर है। सो मुझे कुछ बातें और बतानी है आप लोगों को स्ट्रक्चर के बारे में, ठीक है। उसके बाद हमारा ये स्ट्रक्चर वाला जो टॉपिक है वो खत्म हो जाएगा, उसके बाद हम लोग सिस्टम्स के बारे में बात करना स्टार्ट करेंगे। तो कुछ बातें और समझ लेते हैं। जैसे मैंने आप लोगों को बताया था कि वो जो आपका ये जो ये आपका ट्रायंगुलर हेड था, ठीक है, ट्रायंगुलर हेड था, उसके बाद यहाँ पे एक नेक रहती है और नेक के बाद क्या रहता है, that is thorax. तो ये वाला थोरैक्स वाला रीजन था, सही है, मैं ऐसे डब्बा सा बनाया तो कोई दिक्कत की बात नहीं, ठीक है, समझ में आ रही बात। तो ये आपका थोरैक्स वाला रीजन था और इस थोरैक्स के बाद क्या था, that is our abdominal, सही है, अवर एब्डोमिनल था। इतना इतना स्ट्रक्चर हम लोग अभी तक सीख लिया हम लोग ने। तो मुझे आप लोग कुछ बातें और बतानी है। क्या अभी तक आप लोग ने सीखा है कि ये जो प्रो आपका जो थोरैक्स है ये तीन पार्ट में डिवाइडेड था, ठीक है, तीन पार्ट में डिवाइडेड था, सही है। ये तो मैंने चार बना दिया, चलो तीन पार्ट में डिवाइडेड है, यहां से हम लोग तीन पार्ट बनाए थे। एक आपका क्या है, that is prothorax, सही है। एक आपका क्या है, that is metathorax, sorry mesothorax, और एक आपका है that is metathorax, सही है। सो ये आपका प्रोथोरैक्स है, ये प्रो वाला रीजन है, ये आपका मेजो वाला रीजन है और ये आपका that is metathorax वाला रीजन है, सही है। यहां तक अभी हम लोग ने सब कुछ पढ़ रखा है। उसके बाद मुझे लेग्स के बारे में बताना। देखो पैर की बात करें तो इसके पास total three pairs of legs होते हैं, ठीक है। कितने? थ्री पेयर्स ऑफ लेग्स होते हैं, मतलब छह पैर होते हैं इनके पास, सही है। क्लास इंसेक्टा में ही ये इसलिए बिलोंग करते हैं क्योंकि इनके पास छह पैर होते हैं। तो ये छह पैर कहां से निकले? कभी भी एब्डोमिनल के ऊपर पैर मत बना देना, ठीक है। पैर हमेशा कहां से निकलते हैं cockroach के? इसके इस थोरैक्स वाले रीजन से निकलते हैं, सही है। सो एक थोरैक्स है, फॉर एग्जाम्पल ये आपका थोरैक्स वाला रीजन है, ठीक है। तो यहां से एक पैर निकलता है, ये आपका एक कुछ बिजली सा बन गया है, ऐसा नहीं होता, ये इसका एक पैर है, सही है, ये आपका एक पैर वाला रीजन है, ठीक है। फिर उसके बाद यहां से एक पैर है, यहां से एक पैर निकलेगा, यहां से एक पैर निकलेगा और इस वाले साइड से उसका एक लेग निकलता है। तो तीन थोरैक्स से तीन यहां से लेग निकलते, ठीक है, तीन थोरैक्स से तीन लेग निकल रहे हैं और तीन लेग उसके बाजू से भी निकल रहे हैं, मतलब इससे पीछे वाला जो रीजन होगा वहां से भी तीन थोरैक्स निकल रहे हैं। मतलब एक आपके थोरैक्स के रीजन से, एक मतलब एक प्रोथोरैक्स से या फिर मेटाथोरैक्स से या फिर मेसोथोरैक्स से कितने पैर निकलते हैं, दो पैर। एक पैर यहां से निकल रहा है, एक पैर यहां से निकल रहा है, सही है। तो there are three pairs of legs, ठीक है, थ्री पेयर्स ऑफ लेग्स किसके पास होते हैं, आपके cockroach के पास होते हैं। अगर यही मैं नेमिंग की बात करूं तो देखो नेमिंग एकदम सिंपल है, लेग्स का नेमिंग एकदम सिंपल है। जो लेग प्रोथोरैक्स से निकल रहा है, ठीक है, जो लेग प्रोथोरैक्स से निकल रहा है उसको आप कह दो that is prothoracic leg. इसे आप क्या कहते हो, that is prothoracic leg, सही है, सिंपल है। वहीं जो मेसोथोरैक्स से निकल रहा है इसे आप क्या कह दो, that is mesothoracic leg, सही है, ठीक है। जो मेसोथोरैक्स से निकल रहा है उसे आप क्या कहोगे, मेसोथोरैसिक लेग। और जो मेटा मेटाथोरैक्स से निकल रहा है उसे आप क्या कहोगे, that is metathoracic leg. Simple है, नाम याद रखना सिंपल है इसका, सही है, नाम एकदम याद रखना सिंपल है कि जो वाला पोजीशन, जो वाला लेग आपका प्रोथोरैक्स से निकल रहा है वो प्रोथोरैसिक लेग, जो मेसोथोरैक्स से निकल रहा है वो मेसोथोरैसिक लेग, और जो मेटाथोरैक्स मेटाथोरैक्स से निकल रहा है वो क्या है, मेटाथोरैसिक लेग। कभी भी यहां पे मत बना देना, ठीक है, यहां पे कोई लेग मत बना देना, क्योंकि आपके सॉरी cockroach के एब्डोमिनल साइड पे कोई भी जो पैर है वो प्रेजेंट नहीं होता, ठीक है। वो हमेशा कहां प्रेजेंट होते हैं, इसके थोरैक्स वाले रीजन में प्रेजेंट होते हैं। क्लियर है, यहां तक समझ में आ गया, ठीक है, यहां तक समझ में आ गया। इसकी आंखें बना देते हैं, नहीं तो अच्छा नहीं दिखेगा। यहां तक समझ में आ गया, ठीक है। सो ये आपका जनरल सा स्ट्रक्चर था। अभी तक हम लोग ने सिर्फ और सिर्फ क्या पढ़ा है, स्ट्रक्चर के बारे, बारे में पढ़ा है cockroach के, ठीक है। cockroach के अंदर कौन कौन से स्ट्रक्चर्स होते हैं वो सारी चीजें अभी तक हम लोग ने डिस्कस करी है। अब इसके बाद हम लोग सिस्टम्स के ऊपर जाएंगे, ठीक है, और कुछ सिस्टम्स के बारे में डिस्कस करेंगे। जैसे डाइजेस्टिव सिस्टम हम लोग सबसे पहले डिस्कस करेंगे, अभी मैं स्टार्ट करूंगा डाइजेस्टिव सिस्टम, फिर इसका सर्कुलेटरी सिस्टम, सही है, फिर इसका डाइजेस्टिव सॉरी डाइजेस्टिव बोल दिया ना, इसका एक्सक्रीटरी सिस्टम, फिर उसके बाद हम लोग बात करेंगे इसके रेस्पिरेटरी सॉरी हाँ रेस्पिरेशन की बात करेंगे, और फिर लास्ट में हम लोग रिप्रोडक्शन सिस्टम की भी बात करेंगे, रिप्रोडक्शन कैसे होता है वो सारी चीजें भी हम लोग देखने वाले हैं। तो सबसे पहले आ जाओ इसके डाइजेस्टिव सिस्टम में। अच्छा, विंग्स की बातें थोड़ी सी रह गई थी, विंग्स भी बता देता हूं आप लोग को। देखो दो टाइप्स के विंग्स होते हैं, ठीक है। अगर मैं विंग्स की बात करूं तो दो टाइप्स के विंग्स होते हैं, एक आपके जिसको हम लोग कहते हैं that is स्टैगमिना या फिर इलिट्रस कहते हैं, और एक आपके मेटाथोरासिक। देखो सिंपल है, इधर आओ बताता हूं कहां गया स्ट्रक्चर। ये वाला स्ट्रक्चर था, ठीक है, ये वाला स्ट्रक्चर था, ये आपका प्रोथोरैक्स, ये तो अभी आप लोगों को याद हो गया होगा, सही, ये वाला याद हो गया ना, तो इसको मिटा देता हूं यहाँ पे, सही है। ये आपका प्रोथोरैक्स है, ये आपका मेटा है, सॉरी मेटा नहीं मेसो है।
It is a meso और this is the metathorax, सही है। तो यहां पे कुछ बड़े विंग्स होते हैं इसके पास, ठीक है, कुछ बड़े विंग्स होते हैं और कुछ छोटे विंग्स होते हैं, ठीक है। जैसे आप लोगों ने कहावत सुनी है ना कि हाथी के दांत खाने कुछ और दिखाने कुछ और होते हैं, कहावत सुनी होगी ना, असली में भी तो होता है ना कि हाथी के पास दो ऐसे बड़े से दांत निकले होते हैं, लेकिन उससे वो खाना खाता है क्या? नहीं, वो चबाने के दांत उसके अलग अलग होते हैं, सही है। तो वैसे ही इसके पास एक दिखाने के विंग्स है, मतलब एक बड़े से विंग्स है, फेदरी विंग्स है जो सिर्फ ये दिखाता है, जिसका कोई फंक्शन नहीं, जिससे भी उड़ता नहीं है, और एक छोटे विंग्स प्रेजेंट होते हैं जिसका जो असल में उड़ने के काम आते हैं। तो जो सब बड़ा वाला विंग्स है वो मेसोथोरैक्स से निकलता है, कहां से निकलता है? मेसोथोरैक्स से। तो ऐसे एक बड़ा सा ऐसे विंग निकलता है, सही है। तो एक इस साइड से निकलेगा और एक इसके इस साइड से भी निकलेगा, ऐसे ऐसे कुछ विंग निकलता है, सही है, ठीक है। ये पता नहीं कौन सा ड्रैगन बन गया, लेकिन कोई बात नहीं, चलो यहां से एक विंग निकला है और ये ये बड़ा वाला विंग है, ठीक है। और ये इसका ओरिजिनेशन कहां से होता है? That is mesothorax से। इसे क्या कहते हैं? इसे हम लोग कहते हैं टैगमिना। क्या कहते हैं इसे हम लोग? टैगमिना विंग्स, ठीक है। इसे हम लोग क्या कहते हैं? That is tegmina wings. इतना क्लियर है। और अगर मैं बात करूं तो इसका स्ट्रक्चर ब्राउन कलर का होता है, देखा होगा ना जो आप लोगों ने ब्राउन कलर का दिखता है, वो ऐसे उड़ता है, बड़ा सा विंग उसका निकला रहता है। सो ये आपका बड़ा सा विंग तो जो, जो ब्राउन कलर का होता है और it is a leathery. तो इसको मैं क्या लिख सकता हूं? That is it is a dark and leathery. Clear है? It is a dark and leathery. उसके बाद एक फंक्शनल विंग्स और प्रेजेंट होता है इसके अंदर, ठीक है, फंक्शनल विंग्स और प्रेजेंट होता है जो कहां से शुरू होता है? मेटाथोरैक्स से, ठीक है, ये it is a metathorax. तो यहां से एक छोटा सा विंग यहां से निकला रहता है, ठीक है, एक छोटा सा विंग निकला रहता है, एक इस साइड भी रहेगा और एक उस साइड भी रहेगा। उस साइड वाला इमेजिन कर दो यार, उस साइड वाला मैं कैसे बनाऊं। तो यहां पे एक छोटा सा विंग दिखा हुआ है जिसका एक्चुअल में फंक्शन है फ्लाई करने का, ठीक है, जिसका एक्चुअल में फंक्शन है उड़ने का, सही है। इसको हम लोग क्या कहते हैं? तो इसका नाम एकदम सिंपल है, ये मेटाथोरैक्स से निकल रहा है तो इसको हम लोग कहेंगे that is metathoracic, metathoracic. Clear है? समझ में आ गया? क्लियर है, समझ में आ गया? तो दो टाइप के विंग्स है, एक आपका लैगमिला सॉरी टैगमिना और एक आपका क्या है that is metathoracic wing. इसका एक्चुअल क्या है? It is a use in flying, ठीक है, यह क्या है आपके फ्लाइंग में हेल्प करता है। इसका फंक्शन क्या है? देखो इसका फंक्शन ये है कि ये आपके जो एब्डोमिनल वाले रीजन है, ठीक है, जो एब्डोमिनल वाले रीजन है, देखो यहाँ पे ये जो बड़ा सा रीजन है ना, इसको प्रोटेक्ट करने काम आता है, ठीक है। इसको इसके ऊपर ऐसे रखा हुआ रहता है, जिसको जिसके वजह से अगर आप मारोगे ना तो इसका एब्डोमिनल के ऊपर कोई इफेक्ट नहीं होगा, because ये जो बड़ा वाला टैगमिना वाला विंग है ये इसको क्या कर रहा है, प्रोटेक्ट कर रहा है। क्लियर है, यहां तक समझ में आ गया? सो ये आपके स्ट्रक्चर हो गए। अब इसके बाद हम लोग डिस्कस करेंगे that is इसके डाइजेस्टिव सिस्टम को, ठीक है। इसके बाद हम लोग इसको डिस्कस करेंगे इसके डाइजेस्टिव सिस्टम को। क्लियर है? सो अब देखो इसका डाइजेस्टिव सिस्टम होता क्या है, इसको हम लोग लेटरली बनाएंगे, ऊपर से बनाएंगे, ठीक है, डॉर्सली इसको थोड़ा सा समझने की कोशिश करेंगे। तो for example this is our cockroach.
ठीक है, ये हमारा एक cockroach है, सही है। तो यहाँ पे इसका माउथ होगा, यहाँ पे इसका माउथ होगा और यहाँ पे क्या होगा, इसका एनस होगा, सही बात है। यहाँ पे इसका माउथ होगा और यहाँ पे क्या होगा, इसका एनस होगा, सही है। तो इसका जो डाइजेस्टिव सिस्टम है ये तीन पार्ट में डिवाइडेड है, ठीक है। इसका जो डाइजेस्टिव सिस्टम है ये टोटल तीन पार्ट में डिवाइडेड है। एक है स्टोमोडियम, ठीक है, एक है स्टोमोडियम, एक है that is मेसेंटेरॉन और एक है that is proctodaeum, ठीक है। कुछ नहीं है, इसका मतलब क्या है, देखो सिंपल सा मतलब है, ज्यादा कुछ हार्ड नहीं है। देखो सबसे पहला है सबसे ऊपर वाला गट, ठीक है, गट है, नॉर्मली हम लोग इसे क्या बोलते हैं, that is गट। तो अगर मैं गट की बात करूं, ठीक है, अगर मैं गट की बात करूं तो जो सबसे पहले वाला गट होता है इसे हम लोग कहते हैं that is fore gut. इसे हम लोग क्या कहते हैं, that is fore gut. Fore gut को ही हम लोग क्या कहते हैं, that is stomodaeum, ठीक है। और उसके बाद आता है आपका मिड गट, उसके बाद क्या आता है, मिड गट आता है, और मिड गट के बाद इसको हम लोग क्या कहते हैं, that is मेसेंटेरॉन, और लास्ट में आपका आता है that is hind gut, सही है। जैसे हमारा ब्रेन होता है, ब्रेन पढ़ा है ना आप लोग ने, तो ये फोर ब्रेन होता है, फिर मिड ब्रेन होता है, फिर हिंड ब्रेन होता है, पढ़ा है ना आप लोग ने, नहीं पढ़ा होगा तो कोई बात नहीं, जान लो। ये जो आप, आपका बाहर वाला रीजन होता है जो सबसे फ्रंटल साइड में प्रेजेंट होता है, it is a fore brain. उसके बाद यहाँ पे मिड ब्रेन होता है और सबसे लास्ट में क्या होता है, that is hind brain. वैसे ही यहाँ पे भी होता है that is fore gut. Gut मतलब क्या है, आपकी इंटेस्टाइनल ट्रैक, जिसको हम लोग एब्डोमिनल कहते हैं, सही है, abdominal intestinal tract. So it is a fore gut. फिर फोर गट के बाद क्या आता है, मिड गट आता है, और मिड गट के बाद क्या आता है, that is hind gut. Clear है, यहां तक समझ में आ गया, ठीक है, यहां तक समझ में आ गया, ओके। चलो तो सबसे पहले हम लोग क्या डिस्कस करेंगे, देखो सबसे ऊपर, ठीक है, सबसे ऊपर यहां पे, यहां पे प्रेजेंट होता है इसका माउथ, इसको दूसरे कलर से बना लेते हैं, यहां पे, यहां पे प्रेजेंट होता है इस cockroach का माउथ, क्लियर है, ठीक है। अच्छा, इसके जो अपना ये वाला रीजन है, आपके ट्रायंगुलर माउथ वाला रीजन है, उसमें बहुत सारे और भी ऑर्गन होते हैं, जैसे एंटीना होता है, तो वो चीजें हम लोग थोड़ा लास्ट में डिस्कस करेंगे। अभी मैं आप लोग को थोड़ा सा सिस्टम के बारे में पढ़ा देता हूँ, ठीक है। पहले हम लोग सिस्टम को डिस्कस कर लेंगे, ठीक है, जितने भी सिस्टम्स उसको डिस्कस कर लेंगे, लास्ट में मैं आप लोग को इसके और भी माउथ के जितने भी पार्ट्स है ना उसको मैं पढ़ाऊंगा, सही है। तो यहाँ पे समझ में आ गया, माउथ का समझ में आ गया। अब इस माउथ के नीचे एक लंबी सी, ज्यादा बड़ी नहीं होती, ठीक है, सॉरी लंबी नहीं बोलना चाहिए, थोड़ी ब्रॉड सी एक ऐसी रीजन होती है, ठीक है, ब्रॉड सी एक ऐसी रीजन होती है जिसको हम लोग कहते हैं फैरिंग्स। जैसे हमारे यहाँ पे होता है ना, यहाँ से हमारा जो ये जाता है, यहाँ पे क्या रहता है, फैरिंग्स, वैसे ही इसमें भी यहाँ पे क्या लगा हुआ रहता है, that is pharynx. Clear है, समझ में आ गया, क्या समझ में आ गया? So it is a pharynx, बना दे, समझ में आ गया, ठीक है। अब इस फैरिंग्स के नीचे, ठीक है, इस फैरिंग्स के नीचे प्रेजेंट होता है ओसोफिगस, ठीक है। इस फैरिंग्स के नीचे क्या प्रेजेंट होगा आपका, ओसोफिगस। तो फॉर एग्जांपल यहां से इसको कलर चेंज कर देना चाहिए हम लोग को, यहां से, ठीक है, एक छोटा सा लंबा सा चेन आया हुआ है जिसको मैं ऐसे कर देता हूं, it is a ओसोफेगस, ठीक है, it is a oesophagus. Clear है, यहां समझ गया। सबसे पहला क्या है फेरिंग्स, दूसरा क्या है ओसोफेगस, ठीक है। इतना इतना समझ में आ गया, इतना नॉर्मल है आप लोग का, इतना तो हमारे अंदर ही प्रेजेंट होता है, हमारे में भी यहाँ फेरिंग्स होता है, फेरिंग्स से नीचे ओसोफेगस होता है। लेकिन अब यहाँ पे एक दूसरी चीज लगी हुई रहती है, यहाँ पे एक बड़ा सा मटके जैसा सब्सटेंस लगा रहता है, इसको हम लोग कहते हैं दैट इज क्रॉप। यहाँ पे एक ऐसा मटके जैसा सब्सटेंस लगा रहता है, इसे थोड़ा ज्यादा बड़ा बन गया क्योंकि मुझे और भी चीज बनानी है, इसको हम लोग थोड़ा छोटा ही बनाएंगे, ठीक है। एक ऐसा मटका लगा रहता है, ठीक है, इसको हम लोग कहते हैं दैट इज क्रॉप। क्या कहते हैं इसे हम लोग? क्रॉप कहते हैं। और ये जो क्रॉप है ना बच्चों, इज अ क्रॉप, ये जो क्रॉप है इसका फंक्शन क्या है? ये जनरली फूड स्टोरेज के काम आता है, ठीक है। किसके काम आता है ये? स्टोरेज के। जो cockroach होता है वो फटाफट उसको जितना भी खाना मिलता है वो फटाफट क्या कर लेता है, खा लेता है और यहाँ पे स्टोर करके रख देता है, ठीक है। यहाँ पे क्या करके रख देता है वो स्टोर करके देता है। यहाँ पे जितने भी फूड होंगे वो जनरली क्या होंगे, स्टोर होंगे, ठीक है। सिर्फ क्या होंगे यहाँ पे, स्टोर होंगे। मतलब यहां तक, ठीक है, यहां तक कोई भी डाइजेशन देखने के लिए नहीं मिलती है, सही है। हम लोग डाइजेस्टिव सिस्टम पढ़ रहे हैं लेकिन अभी तक हमको कोई भी ऐसा जगह नहीं मिला जहां से डाइजेशन शुरू हो पाए, जहां से क्या शुरू हो पाए, <coughs> आई एम सॉरी, पानी पी लेता हूं मैं एक सेकंड, ठीक है। तब तक आप लोग क्या करो, इसे अपनी बुक में नोट डाउन करेंगे, सारे के सारे बच्चे क्या करेंगे इसको नोट डाउन करेंगे। क्लियर है? कर लिया, कर लिया, स्क्रीनशॉट ले लिया। चलो स्टार्ट करते हैं। क्या बोला मैंने कि सबसे ऊपर क्या प्रेजेंट है, माउथ, उसके बाद क्या है, ओसोफेगस, पतला सॉरी फेरिंग्स प्रेजेंट है, फेरिंग्स के बाद क्या प्रेजेंट है, एक छोटी सी लंबी सी पाइप है दैट इज ओसोफेगस, पतली रहती है ओसोफेगस। उसके बाद एक ऐसा ब्रॉड सा मटके जैसा ऑर्गन प्रेजेंट होता है जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, दैट इज क्रॉप। अब इस क्रॉप का फंक्शन क्या है, ये सिर्फ और सिर्फ क्या करता है, फूड को स्टोर करके रखता है। और तो और एक और बात जान लो, इस क्रॉप तक, एक और बात जान लो, इस क्रॉप तक यहां तक एक काइटिन की लेयर लगी हुई रहती है बच्चों इंटरनली, ठीक है। यहां पे जो रेड कलर का दिख रहा है, जो रेड कलर है ना, it is nothing but a chitin layer, ठीक है। ये किसकी लेयर है, काइटिन। देखो इसकी काइटिन की लेयर बाहर तो प्रेजेंट थी, साथ ही साथ ही साथ ये अंदर भी प्रेजेंट होगी, सही है। ये कहां प्रेजेंट होगी, अंदर, अंदर भी प्रेजेंट होगी। तो ये जो रेड कलर है, it this it is a chitin layer, समझ में आया, ठीक है। ये कौन से लेयर है, काइटिन की लेयर प्रेजेंट है इसके अंदर। तो मतलब यहां तक कोई भी एब्जॉर्प्शन हम लोग को देखने के लिए नहीं मिलता, ठीक है। यहां तक हम लोग को कोई भी एब्जॉर्प्शन हम लोग को देखने के लिए नहीं मिलता। और तो और यहां पे ही आपका जो मिड गट है वो खत्म हो जाता है, सही है। मिड गट यहीं तक था, इसके बाद कोई भी मिड गट नहीं होगा, ठीक है। इसके बाद सॉरी मिड गट बोल रहा हूं, यहां तक आपका फोर गट था, ठीक है। इसके बाद, इसके बाद ध्यान से सुनो, इसके बाद यहां पे फोर गट का ही एक छोटा सा पार्ट और प्रेजेंट होता है, मतलब यहीं पे खत्म होना चाहिए था, लेकिन एक छोटा सा ऑर्गन और है जो जिसको भी हम लोग फोर गट में ही कंसिडर करेंगे, दैट इज ऐसा एक बड़ा सा पोर्शन होता है, ठीक है। इसको हम लोग कलर कर लेते हैं, ये वाला पोर्शन दिख रहा है, इसे हम लोग कहते हैं गिजार्ड।
ठीक है, ये खतरनाक एरिया है, खतरनाक क्यों है बताऊंगा तुम लोग को। <clears throat> ठीक है, अब इतना समझ लो, इसको हम लोग क्या कहते हैं, that is gizzard. समझ में आ गया? ठीक है, इसे हम लोग क्या कहते हैं, गिजार्ड। इतनी बातें क्लियर है। अब इस गिजार्ड के नीचे यहां, अच्छा चलो यहां तक हम लोग बोल सकते हैं ऑफिशियली कि आपका जो फोर गट है, जो आपका फोर गट है वो क्या हो गया, खत्म हो गया। सही है। अब इसके आगे, अब इसके आगे एकदम सिंपल है। देखो फोर गट आपका खत्म हो गया, इसके आगे मिड गट एकदम सिंपल है, कुछ नहीं होता मिड गट में, ज्यादा कुछ नहीं होता। यहां से एक पतली सी पाइप आई रहती है, यहां से एक ऐसी पतली सी क्या आई है, पाइप आई रहती है। इस पाइप को ही हम लोग बोलते हैं मिड गट। ठीक है, इसी पाइप को हम लोग क्या बोलते हैं, that is mid gut. Clear है, समझ में आ गया? So it is a mid, clear है, इतना समझ में आ गया, इतना स्ट्रक्चर I hope आप लोगों को क्लियर होगा। इसके बाद देखो, अब इसके बाद, इसके बाद चालू होता है आपका हाइंड गट। ठीक है, इसके बाद क्या चालू होता है आपका हाइंड गट। कैसे, पहले ये लेयर ऐसे थोड़ी सी पतली रहेगी, ठीक है, थोड़ी सी पतली रहेगी, फिर ये आगे चल के ऐसे ब्रॉड होती है, थोड़ी सी से क्या होती है, ब्रॉड होती है, और फिर यहां से क्या हो जाएगी, कनेक्टेड हो जाएगी आपके एनस से। This is nothing but anus. ये क्या है, एनस। तो लास्ट में कनेक्ट हो जाएगी एनस से, ठीक है, लास्ट में कनेक्ट हो जाएगी एनस से। अब इसका नाम क्या है, ठीक है, इसका नाम क्या है, सबसे पहले जो पतली वाली लेयर है इसे हम लोग कहते हैं लियम। ठीक है, देखो क्या बोल रहा हूं मैं, ये जो पतली वाली लेयर है, ये वाली इतनी वाली लेयर, ठीक है, इसे हम लोग क्या बोलते हैं, that is Liam. सही है। फिर उसके बाद ये जो ब्रॉड वाला रीजन है, ब्रॉड वाला रीजन, इसको हम लोग कहते हैं that is colon, what we call, जो ब्रॉड वाला रीजन इसको हम लोग क्या बोलते हैं, कोलोन। इसके बाद ये जो छोटी सी पाइप है जो कनेक्ट कर रही है किससे, एनस से, इसे हम लोग कहते हैं that is rectum. समझ में आया? ठीक है, समझ में आया, इतना समझ में आया। क्या बोला मैंने कि सबसे पहला that is ये आपका माउथ है, माउथ से पहले क्या आएगा आपका, माउथ, माउथ के बाद क्या आएगा, that is pharynx, उसके बाद क्या चालू होता है, that is oesophagus. ठीक है, ओसोफेगस के बाद यहां पे क्या प्रेजेंट होगा, एक मटके जैसा ऑर्गन प्रेजेंट होगा। ठीक है, मटके शेप का ऑर्गन प्रेजेंट होगा, जैसे मैं क्या कह रहा हूं, that is crop. Crop का फंक्शन क्या होता है, जनरली फूड को स्टोर करना। ठीक है, क्रॉप ऐसा ऐसा याद रख लो, क्रॉप को स्टोर करता है ये, that is the crop. ठीक है, उसके बाद इसके बाद एक छोटा सा डेंजरस ऑर्गन होता है। ठीक है, डेंजरस क्यों होता है बताता हूं मैं आप लोग को। सो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, that is gizzard. Gizzard के नीचे, ठीक है, गिजार्ड के नीचे, गिजार्ड का स्पेलिंग गलत हो गया क्या, चलो कोई नहीं, चलो इसके बाद इसके नीचे that is ये आपका छोटा सा पोर्शन है, that is mid gut. Mid gut के बाद ये आपका हाइंड गट है, ये जो इतना रीजन है ना, it is a hind gut. ठीक है, यहां तक, यहां तक अगर मैं बात करूं, यहां तक, यहां से लेके, so it is a fore gut. समझ लेना आप लोग, नोट कर लेना, मेरे पास इतनी ज्यादा जगह नहीं है तो मैं इतना नहीं समझा पा रहा हूं, इतना मतलब लिख नहीं पा रहा हूं, बाकी समझा तो मैंने आप लोग को ऑलरेडी सब कुछ दिया ही है। उसके बाद यहां से क्या शुरू होता है, यहां से शुरू होता है that is आपका मिड गट। उसके बाद मिड गट खत्म हुआ, यहां से क्या शुरू हुआ, हिंड गट। हिंड गट में पहले एक नैरो रीजन होती है, फिर वो आगे चल के ब्रॉड होती है, फिर वो नैरो होती है, फिर किससे कनेक्ट हो जाती है, वो एनस से। तो जो सबसे पहला वाला नैरो, इसे हम लोग क्या बोलते हैं, that is Liam. ठीक है, उसके बाद ये जो ब्रॉड वाला पोर्शन है इसको हम बोलते हैं कोलोन। उसके बाद ये जो पतली वाली पाइप है जो किससे कनेक्ट कर रही है, एनस से कनेक्ट कर रही है, उसे हम लोग क्या बोलते हैं, रेक्टम। और लास्ट में क्या है आपका एनस। क्लियर है? So this is all the digestive system. सही है, this is all the digestive system. अब देखो कुछ इसके अंदर कुछ जूसेस भी होंगे, ठीक है। जूसेस मतलब क्या, कुछ डाइजेस्टिव एंजाइम्स भी तो होंगे बच्चों। जैसे हमारे बॉडी के अंदर बहुत सारे डाइजेस्टिव एंजाइम्स होते हैं, जैसे हमारे अंदर होता है ना अपना सलाइवा होता है, ठीक है, सलाइवा सबसे पहले सिक्रेट होता है, फिर उसके बाद हमारे स्टमक में जाता है, एचसीएल सिक्रेट होता है, पेप्सिनोजन सिक्रेट होता है, ऐसे बहुत सारे डाइजेस्टिव एंजाइम सिक्रेट होते हैं जिसकी वजह से डाइजेशन हो पाती है, ठीक है, जिसकी वजह से क्या हो पाती है, डाइजेशन हो पाती है। तो यहां पे भी, ठीक है, यहां पे भी कुछ ऑर्गन्स होंगे जरूर प्रेजेंट, ठीक है। तो क्या होगी, सबसे पहला आपका जो ये वाला फैरिंक्स वाला रीजन है ना, इसके साइड साइड में ऐसे पत्ते शेप के, ठीक है, साइड साइड में ऐसे दो ऐसे पत्ते शेप के ऑर्गन प्रेजेंट होते हैं जो डाइजेस्टिव एंजाइम सिक्रीट करते हैं, जो क्या करते हैं, डाइजेस्टिव एंजाइम सिक्रीट करते हैं। और इनका नाम एकदम फैमिलियर है, आप लोग को पता ही है, दैट इज सलाइवरी ग्लैंड। इसे हम लोग क्या बोलते हैं, सलाइवरी। क्लियर है, ये दिख रहा है ना आप लोग को, ठीक है, सलाइवरी ग्लैंड दिख रहा है ना आप लोग को, यस, कम अच्छे से दिख रहा है। तो चलो ये समझ में आ गया सलाइवरी ग्लैंड। अब देखो यहां तक एब्जॉर्प्शन तो होती नहीं है, ठीक है, एब्जॉर्प्शन होती कहां पे, एब्जॉर्प्शन होती है मिड गट में, हमेशा याद रखना मिड गट का फंक्शन होता है, यहां पे होती है हमेशा एब्जॉर्प्शन। एब्जॉर्प्शन मतलब क्या कि भैया आप डाइजेशन करोगे, डाइजेशन करने के बाद, ठीक है, डाइजेशन करने के बाद जो भी फूड हुआ वो एब्जॉर्ब होगा इस वाले रीजन में, ठीक है, वो कहां होगा, इस वाले रीजन में एब्जॉर्ब होगा। अब इस वाले रीजन में मतलब आपका जो गिजार्ड है और जो मिड गट है, मतलब हम लोग बोल सकते हैं गिजार्ड में क्या खत्म हो रहा है, आपका फोर गट खत्म हो रहा है, और वहां से क्या शुरू हो रहा है, मिड गट खत्म हो रहा है, मिड गट शुरू हो रहा है। तो आपके फोर गट और मिड गट के जंक्शन पे, मतलब इस वाले पोजीशन पे, यहां पे कुछ छोटी छोटी ट्यूब्यूल्स प्रेजेंट होती है। क्या प्रेजेंट होती है, छोटी छोटी ट्यूब्यूल्स प्रेजेंट होती है। समझ में आ रही बात, कितनी हो सकती है ये, सिक्स टू एट हो सकती है, सही है। फॉर एग्जाम्पल यहां पे ऐसे ऐसे, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल चार मैंने इधर बना दिए, चार इधर बना दिए, ठीक है, छह से लेके आठ तक छोटी छोटी क्या प्रेजेंट होती है, ट्यूब्यूल्स प्रेजेंट होती है। और ये भी क्या करते हैं बच्चों, ये भी अपना सिक्रीशन ही सिक्रीट करते हैं। इसे हम लोग कहते हैं हिपैटिक, सॉरी हिपैटिक कैसे और या फिर गैस्ट्रिक कैसे, ठीक है, इसे हम लोग हिपैटिक कैसे कहते हैं या फिर गैस्ट्रिक कैसे कहते हैं। क्या लिखे, दैट इज हेपेटिक और गैस्ट्रिक कैसे, ठीक है। यहां पे थोड़ा सा खचमच हो गया, मैं आगे सब लिख के दिया हूं, मैंने हर एक चीज लिखी हुई है, तो यहां पे आई गेस आप लोग को चीजें समझ में आ गई होंगी, ठीक है। यहां पे आई होप आई गेस आप लोग को चीजें समझ में आ गई होंगी। क्लियर है, ये आपका पूरा का पूरा क्या है, डाइजेस्टिव सिस्टम, ठीक है, ये आपका पूरा पूरा क्या है, डाइजेस्टिव सिस्टम। और मैंने क्या क्या लिख के दिया, देखो मैंने यहाँ पे, यहाँ पे तो अच्छा यहाँ पे देखो मैंने लिख के दिया है। सबसे पहला क्या है आपका ओसोफेगस, ओसोफेगस के ऊपर माउथ भी है, ठीक है, मैंने आप लोगों को थोड़ा सा उल्टा हो गया, ये ये उल्टा होना चाहिए था, ठीक है, फैरिंक्स ऊपर होना चाहिए था, ओसोफेगस नीचे होना चाहिए था, सॉरी माफ करना, इसको सही कर दे, इसको सही कर दे, इसको हटाओ, फैरिंक्स को पकड़ो, ऊपर लो, और फिर इसको यहां डाल, ठीक है। अब बराबर है, अब बराबर है। चलो तो सबसे पहला फैरिंक्स, ठीक है, माउथ, माउथ के बाद फैरिंक्स, फैरिंक्स के बाद आता है आपका ओसोफेगस, ठीक है। ओसोफेगस के बाद क्या आता है, that is crop, crop के बाद गिजार्ड, गिजार्ड के बाद आपका मिडगट, मिडगट के बाद that is Liam, उसके बाद कोलोन, कोलोन में रेक्टम, रेक्टम के बाद एनस, सही है। इतना ये मैंने आप लोगों को एक फ्लो चार्ट बना के दिया है। फिर अगर मैं बात करूं कुछ ग्लैंड्स की, डाइजेस्टिव ग्लैंड्स की बात करूं तो ग्लैंड्स में दो ग्लैंड है, एक आपकी सलाइवरी ग्लैंड और एक ये जो लिख नहीं पा रहा था ना वहां पे, that is hepatic कैसी और गैस्ट्रिक कैसी, ठीक है। क्लियर है यहां तक? यहां तक I hope आप लोग को चीजें समझ में आ गई होंगी। एक और चीज बतानी है आप लोग को, एक और इसी स्ट्रक्चर में बताना है, ये थोड़ा सा नोट डाउन कर लो, ये वाला स्ट्रक्चर थोड़ा सा नोट डाउन कर लो, मेरे को थोड़ी थोड़ी चीजें इसमें रफ करनी पड़ेंगी और कुछ और नई नई चीज आप लोग को सिखाता हूं। हो गया, स्क्रीनशॉट हो गया, ठीक है, हो गया। चलो आ जाओ, इसको मिटा रहा हूं, इस वाले पोर्शन को मिटा रहा हूं। चलो ए, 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 ये वाला नहीं मिटना चाहिए। चलो यहां तक I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा, क्लियर है। अब देखो, अब देखो क्या बताना है। यहां पे जब आपका मिडगट खत्म होता है और आपका हिंड गट शुरू होता है, ठीक है, आपका मिडगट खत्म होता है और हिंड गट शुरू होता है, यहां पे कुछ बहुत ज्यादा नंबर ऑफ पाइप्स प्रेजेंट होती है, ठीक है, बहुत ज्यादा नंबर ऑफ क्या प्रेजेंट होती है, ऐसे पाइप यहां पे लगी हुई रहती है। थोड़ा इसको बड़ा बनाते हैं, चलो यहां पे, ठीक है, ऐसे बहुत सारी क्या प्रेजेंट होती है, ऐसे पाइप्स प्रेजेंट होती है। कितनी प्रेजेंट होती है पता है? ये अराउंड अराउंड 150, कितनी प्रेजेंट होती है ये? अराउंड अराउंड 150 ट्यूब्स प्रेजेंट होती है। इसे हम लोग क्या बोलते हैं? इन ट्यूब्स को हम लोग कहते हैं that is Malpighian, Malpighian tubule, Malpighian tubule. समझ में आई बात? इतनी समझ में आई बात? That is Malpighian tubule. अब इसका फंक्शन क्या है? देखो मैलफेजियन ट्यूब्यूल का फंक्शन क्या है, देखो आपके, अगर आपको पता होगा, आप लोगों ने किंगडम एनिमिलिया पढ़ा होगा, तो आप लोगों को एक चीज पता होगी कि कॉकरोचेस के अंदर ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम होता है, ठीक है। ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम मतलब क्या कि इन, इनके अंदर कोई नसें नहीं है, ठीक है, कोई नसें नहीं चल रही है, इनका जो ब्लड है ना वो पूरे बॉडी में ऐसे ही लहरों की तरफ फ्लो हो रहा है, कभी यहां जा रहा है कभी वहां जा रहा है, ऐसे फ्लो होता रहता है, सही है। इनके पास कोई ऐसा क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम नहीं होता, मतलब कोई नसें वसें नहीं होती, ठीक है, वेसल्स नहीं प्रेजेंट होती। तो इनके अंदर जो भी नाइट्रोजनस वेस्ट होता है, जनरली इनके अंदर जो नाइट्रोजन वेस्ट होता है वो नाइट्रिक एसिड के फॉर्म में होता है, सॉरी यूरिक एसिड के फॉर्म में होता है, नाइट्रिक एसिड बोल रहा हूं यार, इस फॉर्म में होता है यूरिक एसिड के फॉर्म में इनका जो नाइट्रोजनस वेस्ट है, मतलब टॉयलेट, ठीक है, समझ रहे हो ना। तो इनका हमारे में, हम लोग के अंदर कौन सा होता है बताना जरा, कमेंट करके बताना कि इंसानों के अंदर जो नाइट्रोजनस वेस्ट होता है वो किस फॉर्म में होता है। अगर मैं इसकी बात करूं cockroach की तो वो कौन से फॉर्म में होता है, that is uric acid में होता है, ठीक है, ह्यूमंस वाला बताना है आप लोग को। तो मैं क्या बोल रहा हूं कि इसके अंदर जितने भी नाइट्रोजनस बेस है, ठीक है, इसके अंदर जितने भी नाइट्रोजनस बेस है वो कहां जाएंगे, वो कैसे निकलेंगे, एक्सक्रीटरी कैसे करेंगे। देखो अभी तो मैंने आप लोगों को डाइजेस्टिव सिस्टम बता, सिस्टम बता दिया, इसी में मैं आपको थोड़ा सा एक्सक्रीटरी सिस्टम भी बता रहा हूं, ठीक है। एक्सक्रीटरी सिस्टम मतलब क्या कि देखो जो भी नाइट्रोजनस वेस्ट है, फॉर एग्जाम्पल यहां पे कोई नाइट्रोजनस वेस्ट यहां पे प्रेजेंट होगा इसके ब्लड के अंदर, ठीक है, कहां प्रेजेंट होगा, इसके ब्लड के अंदर। तो क्या करेगा ये जो मैल्फेजियन ट्यूब्स है, ठीक है, ये मैल्फेजियन ट्यूब्स क्या करेंगी, इस नाइट्रोजनस वेस्ट को पकड़ेंगी, ठीक है, इस नाइट्रोजनस वेस्ट को पकड़ेंगी और उसको डाल देंगे किसके अंदर, आपके ईलम के अंदर, या फिर बोल सकते हो रेक्टम के अंदर, कोलोन के अंदर, फिर रेक्टम से फिर वो कहां से निकल जाएगा, इस एनस से बाहर निकल जाएगा। समझ में आ रही बात? तो इनका डाइजेशन भी इसी रूट से हो रहा है, ठीक है, इसका डाइजेशन भी मतलब इनका जो शूट है, सही शूट बोल सकते हैं, फिर पूप बोल सकते हैं, ठीक है, ये बोल सकते हैं दो नंबर वाला, ठीक है, तो वो भी इसी रूट से निकल रहा है, ठीक है, इसी रूट से निकल रहा है, और इनका जो यूरिया वाला ये है वेस्ट है वो भी इसी रूट से निकल रहा है। समझ में आ रही बात? तो ये कॉमन ओपनिंग होती है, आपका जो एनस होता है, सॉरी आपका नहीं, जो इसका क्या बोल सकते हैं, cockroach का एनस होता है, उसके लिए कॉमन ओपनिंग होती है, सही है, समझ में आई बात? तो यहां तक I hope आप लोगों को चीजें समझ में आएगा। It is a Malpighian tube, जिसका फंक्शन क्या है कि भैया जो आपके क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम है उसके अंदर उसका जो ब्लड है, ठीक है, उसके अंदर जो ब्लड है उसमें जो भी यूरिया यूरी जो भी मतलब जो भी यूरिक एसिड है, वो जितने भी नाइट्रोजनस वेस्ट है वो जो तैर रहे हैं ना, उनको पकड़ना और उसको किसमें डाल देना, हाइंड गट के अंदर डाल देना। हाइंड गट मतलब क्या, ये आपका आइलम, ठीक है, सॉरी लियम, लियम के बाद कोलोन, कोलोन के बाद that is rectum, rectum के बाद एनस। क्लियर है? तो यहां तक I hope आप लोगों को चीजें समझ में आ गई होंगी, ठीक है। तो I hope इसका भी स्क्रीनशॉट ले लिया होगा, ठीक है, इसका भी नहीं लिया तो ये फ्लो का एक बार ले लेना, क्योंकि इस फ्लो से आपको याद होगा चीजें, ठीक है, ऐसे ही आपको जाना है, ऐसे ही आपको जाना है, इसी फ्लो से आपको चीजें याद होंगी, कैसे आपको डाइजेस्टिव सिस्टम ऊपर से नीचे तक याद करना है। फिर लास्ट में अगर मैं डाइजेस्टिव ग्लैंड की बात करूं तो दो डाइजेस्टिव ग्लैंड थे, एक सलाइवरी ग्लैंड, एक आपका हेपेटिक सीका और गैस्ट्रिक सीका। कहां कहां प्रेजेंट है, इसका लोकेशन बहुत जरूरी है, ठीक है। ये आपका फैरिंक्स के पास प्रेजेंट होता है, ठीक है, कहां प्रेजेंट होता है, फैरिंक्स के पास प्रेजेंट होता है। और ये कहां, ठीक है, ये आपके फोरगट और मिडगट के जंक्शन पे प्रेजेंट होता है, ठीक है, आपके फोरगट और मिडगट के जंक्शन पे प्रेजेंट होता है, सही है, जहां पे दोनों मिलते हैं उस वाले पोजीशन पे प्रेजेंट होता है। क्लियर है, यहां तक चीजें आपको समझ में आ गई, ठीक है। सो आपका जो डाइजेस्टिव सिस्टम है वो यहां पे होता है खत्म, ठीक है, डाइजेस्टिव सिस्टम यहां पे पूरी की तरह क्या हो चुका है, खत्म हो चुका है। इसके बाद जो टॉपिक है, ठीक है, इसके बाद जो टॉपिक है वो हम लोग नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे, ठीक है। जो नेक्स्ट क्लास है, नेक्स्ट क्लास में हम लोग मेनली स्टार्ट करेंगे आपका रेस्पिरेटरी सिस्टम डिस्कस करेंगे, ठीक है, फिर सर्कुलेटरी सिस्टम डिस्कस करेंगे, और उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, इसका रिप्रोडक्शन भी डिस्कस करना है हम लोग को, ठीक है। तो वो सारी चीजें हम लोग नेक्स्ट क्लास के लिए छोड़ देते हैं। तो ये लेक्चर वैसे ही थोड़ा लंबा हो गया, सो I hope आप लोग को ये वाला लेक्चर इंफॉर्मेटिव लगा होगा, बहुत सारी नई नई चीजें आप लोगों ने सीखी होंगी यहाँ पे, सही है। cockroach के बारे में आपके दोस्त, आपका जो दोस्त है ना, इस आपका दोस्त है, तो उसके बारे में आप लोगों ने बहुत सारी नई नई चीजें सीखी होंगी। क्लियर है? सो वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर से करना, ठीक है, वीडियो को लाइक जरूर से करना। नए हो, अगर नए बार आया हो चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, और उसके पहले जो मैंने लेसन पढ़ाए हुए हैं that is photosynthesis मैंने पढ़ाया हुआ है, ठीक है, रेस्पिरेशन पढ़ाया हुआ, बहुत ही प्यारे से, ठीक है, बहुत ही अच्छे तरीके से वो सारे के सारे लेसन मैंने कंप्लीट किया है, और उसके अंदर आपको इजी इजी ट्रिक बताया कैसे वो सारे लेसन याद करना है, वो भी आप लोग क्या कर लेना, फटाक से देख लेना जाके, सही है। तो ये I hope आप लोग ये सारी चीजें पसंद आई, वीडियो को लाइक जरूर से कर देना, वीडियो को लाइक नहीं करोगे तो देखो पाप लग जाएगा आप लोग को, ठीक है। नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और जो बेल आइकन है उसको भी ऑल पे सेट कर दो, ताकि आने वाली जो लेक्चर्स वीडियो है उनको वो भी आप लोग को नोटिफिकेशन मिलते रहे। क्लियर है? सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए कीप स्टडिंग।